Hello and welcome back to my channel my homeandkitchentips. Friends, video start करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके बाद एक बेल आइकन आएगा, उसे भी प्रेस करना है, जिससे नए वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाएगा। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करके ज़रूर बताइए कि वीडियो कैसा लगा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
आपके पास भी फ्रिज की पुरानी बॉटल्स पड़ी हैं और आप उनको फेंकने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल हो सकता है। इसमें मैं आपको बताने वाली हूँ कि फ्रिज की बेकार या फिर पुरानी बॉटलों को इस्तेमाल करके आप किस तरह से कुछ नई चीज़ें तैयार कर सकते हैं घर के लिए, जो आपके लिए काफ़ी यूजफुल हो सकती हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बता रही हूँ कि फ्रिज की एक पुरानी बॉटल का इस्तेमाल करके आप किस तरह से तीन नई चीज़ें तैयार कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर मैंने फ्रिज की एक बॉटल ली है, ये देखिए, और मैंने इसको यहाँ से कट करना है तो मैं मार्क कर देती हूँ। ये देखिए, नीचे से भी मैंने आधा इंच छोड़ते हुए ये मार्क कर दिया है और इसके बाद हम इसे कट कर लेते हैं। ये बॉटल काफ़ी थिक होती है तो मैं इसे काटने के लिए कटर का यूज कर रही हूँ। आप चाहें तो नाइफ़ को गैस फ्लेम पर गर्म करके उससे भी कट कर सकते हैं इसको। ये देखिए, इस पार्ट को हम बाद में यूज करेंगे। अब नीचे से कट कर लेते हैं इसको। इसी तरीके से नीचे से भी कट करना है और इसका जो बॉटम पार्ट है उसको भी हमें यूज करना है। ये देखिए, इसे भी इस्तेमाल करना है, उसे रख देते हैं। और हमने इस वाले पार्ट को लिया है, इस तरीके से इसे कट करना है टू पार्ट्स में, दो बराबर भाग में इसे कट कर लेंगे। देखिए, यहाँ से एक और कट लगा देते हैं तो ये हमारे पास दो पीस आ जाएंगे इस तरह के। अब इसके कॉर्नर्स को ट्रिम कर लेते हैं, गोलाई दे देते हैं थोड़ी सी, ताकि ये हार्मफुल ना रहे। और कहीं पर भी ये थोड़ा सा ऊंचा नीचा कट लगा है तो उसे इवन कर लें। दोनों पीस हमने इस तरीके से तैयार कर लिए हैं। और ये है बॉटल का ऊपर का पार्ट, इसे भी इवन कर लिया है हमने। ये निचला पार्ट है, इसे भी बराबर कर लेते हैं। सारे पार्ट्स को पहले हम बराबर कर लेते हैं। तो इस तरह से कैंची से हमने इसे बराबर कर लिया है। इसे हम इस तरीके से लगाएंगे स्टैंड की तरह से नीचे। इनको डेकोरेट करने के लिए मैं पिस्ते के छिलके और एक माला की लड़ी है मेरे पास और कुछ एम्ब्रॉयडरी ग्लू है उसका यूज कर रही हूँ। तो चलिए इसे लगा लेते हैं। पहले हम एक पीस को डेकोरेट कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने ग्लू लगा दिया है और इस तरीके से मैं इस लड़ी को इसके ऊपर लगा रही हूँ। ये देखिए, मैं कुछ इस तरह का डिज़ाइन बना रही हूँ। आप अपने हिसाब से इसे बना सकते हैं, गोल भी रख सकते हैं इसको। तो कोई भी आपके पास पुरानी माला है जिसके मोती वगैरह ख़राब हो गए हैं तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। किसी भी वेस्ट चीज़ से आप इसे डेकोरेट कर सकते हैं, क्योंकि बाद में हमें इसे कलर करना है तो आप कुछ भी ख़राब सा सामान इस पर लगा सकते हैं। ये देखिए, मैंने इस तरीके से इसे तैयार कर लिया है। एक पीस इस तरह से रेडी किया है मैंने।
बॉटल के दूसरे पार्ट को मैं डेकोरेट कर रही हूँ इस एम्ब्रॉयडरी ग्लू का यूज करके। इस तरह का कोई भी डिज़ाइन आप बना सकते हैं इजी सा। और आपके पास ये नहीं है तो आप फैब्रिक ग्लू का भी यूज़ कर सकते हैं, इससे भी उभरा हुआ डिज़ाइन बनता है। तो आप कुछ भी चिपका सकते हैं इसके ऊपर जो थोड़ा सा उभरा हुआ होना चाहिए। तो इसलिए मैं इससे इस डिज़ाइन को कंप्लीट कर रही हूँ। इस तरह से मोटा मोटा डिज़ाइन आप कुछ भी तैयार कर सकते हैं इसके ऊपर। ये देखिए बना लिया डिज़ाइन। इसको ड्राई होने के लिए छोड़ देते हैं दो तीन घंटे के लिए। और इसके बाद मैं इसको भी तैयार कर रही हूँ। यहाँ पर मैं पिस्ते के छिलके लगा रही हूँ इस तरह से एक लाइन में ऊपर की तरफ। और भी कुछ मटेरियल मैं इसमें पेस्ट कर दूँगी इसी तरीके से। तो इस तरह का मैंने हल्का फुल्का सा डिज़ाइन इसके ऊपर बनाया है। आप इसे थोड़ा सा घना बनाना चाहते हैं तो आप इसे और थिक कर सकते हैं। आप बादाम के छिलके यूज कर सकते हैं या मूंगफली के छोटे छिलके होते हैं उनको भी लगा सकते हैं। तो इस तरीके से हमने इसे कंप्लीट करना है। पहले हम इसे चिपका लेते हैं स्टैंड के ऊपर, क्योंकि हमने यहाँ पर भी इसे रस्सी से कवर करना है। और उसके बाद हम बाकी का मटेरियल इसके ऊपर चिपका देंगे। ये देखिए, तो देख सकते हैं इस फ्लावर पॉट के ऊपर मैंने काफ़ी सारा वेस्ट मटेरियल लगाया है। पिस्ता के छिलके के साथ साथ मैंने इस पर कुछ मोती लगाए हैं ऊपर की तरफ। नीचे मैंने रस्सी लगा दी है और ये मिरर हैं जो कि ख़राब हो चुके थे, जिनका कलर फेड हो गया था, उस टाइप की वेस्ट चीज़ें मैंने इसके ऊपर चिपका दी हैं। आप भी कुछ चिपका सकते हैं इस तरह से, बटन लगा सकते हैं या फिर कॉइन्स जो ख़राब हो गए हैं वो भी आप लगा सकते हैं। तो इस तरह से हमने सारी चीज़ें तैयार कर ली हैं। अब हम इन्हें कलर कर देते हैं। तो ये देखिए मैंने फैब्रिक कलर लिया है यहाँ पर ब्राउन कलर का, और साथ में मैं ब्लैक कलर का यूज कर रही हूँ। और एक बड़े ब्रश की हेल्प से इसे हमने अच्छे से कवर कर लेना है। तीनों चीज़ों को हम इसी तरीके से कलर कर लेंगे। तो एक पार्ट हमारा कलर हो चुका है। दूसरा पीस भी ड्राई हो गया है, इसे भी इसी तरीके से कलर करना है। मैं ब्लैक के साथ ब्राउन कलर यूज कर रही हूँ ताकि एक मेटेलिक फिनिश इसमें आ सके। और अब हमने फ्लावर पॉट को भी इसी तरीके से कलर करना है। इसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि आप किस तरह से प्लास्टिक की बनी हुई इन चीज़ों को मेटेलिक फिनिश दे सकते हैं। इस तरह से फ्रिज की एक पुरानी बॉटल का इस्तेमाल करके मैं एक फ्लावर पॉट तैयार कर रही हूँ और दो कर्टन होल्डर्स तैयार कर रही हूँ इसी तरीके से। तो इन्हें ड्राई होने के लिए छोड़ देते हैं। और अब मैं यूज़ कर रही हूँ मीडियम वन फेविक्रिल का है ये, और साथ में मेरे पास है ये गोल्डन डस्ट। तो दोनों को मिक्स करके हम एक गोल्डन कलर तैयार कर सकते हैं। ये आपको बुक शॉप से आसानी से मिल जाएंगे। तो इस तरह से हमने कलर तैयार करना है। थोड़ा सा मीडियम मिक्स किया है इसमें और ब्रश से इसे अच्छे से मिक्स कर लें और हमारा गोल्डन कलर बनकर तैयार हो जाएगा।
ये स्पॉन्ज से बना हुआ ब्रश है तो इस तरीके से डिप करना है आपने इसको कलर के अंदर और इसे अच्छे से पोंछ लें। इसमें ज़्यादा कलर नहीं रहना चाहिए, बिल्कुल हल्का सा ही कलर रखना है। और इसके बाद हमने जो फ्लावर पॉट तैयार किया था उसके ऊपर इसे इस तरीके से टैप करना है, तो इसमें जो उभरा हुआ डिज़ाइन है वो अच्छे से कलर हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से कलर कम हो जाए तो इसे फिर से डिप करें ब्रश को कलर में और उसके बाद आप फिर से टैप करके इसी तरीके से इसे कलर कर लें। और आप इसे डबल कोट करें, एक बार पूरा कलर हो जाए, जब ये ड्राई हो जाए एक दो मिनट का गैप दीजिए, उसके बाद फिर से आपने इस तरीके से कलर करना है। ये देखिए नीचे भी मैंने इसे हल्का हल्का सा टच दिया है गोल्डन, और इस तरह से ये कम्प्लीटली मेटल का दिखाई दे रहा है, एकदम पीतल का बना हुआ दिखाई दे रहा है। इस तरह के फ्लावर पॉट्स आप मार्केट से परचेज करेंगे तो आपको काफ़ी महंगे पड़ेंगे, बट आप चाहें तो घर पर ही इसे वेस्ट मटेरियल से और फ्रिज की किसी भी बॉटल का इस्तेमाल करके आप इसे तैयार कर सकते हैं। ये देखिए कर्टन होल्डर भी मैंने इसी तरीके से कलर कर लिया है, बीच में भी हल्का सा कलर का टच दे दिया है। ये देखिए जिससे ये कम्प्लीटली टर्निश्ड दिखता है, देख सकते हैं आप, बिल्कुल भी नहीं दिखाई दे रहा है, ये लग नहीं रहा है कि ये प्लास्टिक का है, बिल्कुल मेटल का दिख रहा है ये। और दूसरे पीस को भी हमने इसी तरीके से कलर कर लिया है। आप सिंपल स्पॉन्ज का भी यूज कर सकते हैं अगर आपके पास इस तरह का ब्रश नहीं है तो। तो ये देखिए हमारी तीनों चीज़ें इस तरह से तैयार हो गई हैं, कलर कर लिया है, ड्राई हो गई हैं और इस तरह से तैयार है। फ्लावर पॉट हमारा रेडी है और कर्टन होल्डर को अभी तैयार करना है। ये देखिए ये पीस हमारा बहुत ही सुंदर सा दिख रहा है और मैंने इसे गोल्डन टच दिया है, गोल्डन मेटल का टच दिया है। आप इसे सिल्वर टच देने के लिए सेम वे में सिल्वर कलर भी कर सकते हैं। और ये मेरे पास एक छोटा सा स्क्रू ड्राइवर था, इसको मैंने गर्म करके दो होल बना लिए हैं दोनों साइड में बराबरी पर। ये देखिए इधर भी। अब मेरे पास इस तरह के रबर बैंड्स हैं, तो दो रबर बैंड्स लिए हैं, इसमें इस तरह का एक मोती जैसा लगा होता है और इसके बाद होल के अंदर से इस तरीके से इंसर्ट करना है, इसे बाहर की तरफ निकालिए और लूप में से निकाल करके इसे इस तरीके से बांध दीजिए इसके साथ में। ये देखिए इस तरीके से टाइटली इसको खींच लीजिए और दूसरी साइड में हमने जो होल बनाया है वहाँ पर कट लगाना है इस तरीके से, आगे की तरफ छोटा सा कट लगा दीजिए जिससे कि हम रबर बैंड को इसके अंदर लगा सकें। तो चलिए दिखाती हूँ कैसे लगाना है इसे। इस तरीके से रबर बैंड को इसके अंदर फंसाना है, मोती की वजह से ये इसी के अंदर अटक जाएगा और इस तरह से हमारा एक कर्टन होल्डर बनकर तैयार हो जाएगा। ये देखिए ये बिल्कुल भी नहीं निकलेगा और फिक्स हो जाएगा ये कर्टन के ऊपर। दूसरा पीस भी हमने इसी तरीके से बना लिया है। ये देखिए कर्टन अगर हैवी है तो भी ये उसे कवर कर लेगा।
इस तरह से हमारे दोनों कर्टन होल्डर्स बनकर तैयार हैं और फ्लावर पॉट भी बनकर तैयार हो गया है। ये काफ़ी हैवी है, इसके ऊपर जो मटेरियल हमने लगाया है उसकी वजह से, और जो बॉटल है इसकी वो भी काफ़ी हैवी है। तो ये आप उठाकर देखेंगे तो भी आपको ये मेटल का ही टच देगा, बिल्कुल भी हल्का नहीं है। आप कहीं पर भी रखेंगे बिल्कुल नहीं गिरेगा, जितने मर्जी आप इसमें फ्लावर लगा सकते हैं। ये देखिए, इसमें मैंने एक फ्लावर बंच लगाकर दिखाई है और देख सकते हैं बहुत ही सुंदर सा वास बनकर तैयार हो गया है। तो ये था हमारा फ्लावर पॉट जिसे हमने प्लास्टिक बॉटल से तैयार किया है और देखने में ये मेटल जैसा दिख रहा है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कर्टन होल्डर आप कैसे लगा सकते हैं। ये देखिए, कर्टन को पकड़ना है, इस तरीके से होल्डर को सेट कीजिए और जो कट हमने लगाया था उसमें से रबर बैंड को इस तरीके से निकाल करके मोती को सेट कर दीजिए और उसके बाद आप इसे सेट कर लें। ये देखिए, इस तरह से आप कर्टन होल्डर को लगा सकते हैं कर्टन के अंदर। ये देख सकते हैं, इसे निकालना बहुत ही आसान है। इसी तरीके से आप इसे निकाल सकते हैं। दूसरा पीस भी आपको लगाकर दिखा देती हूँ मैं। ये देखिए, तो ये बहुत ही सुंदर दिखाएगा आपके कर्टन्स को, एकदम लुक चेंज हो जाएगा उनका। आप इस तरह के कर्टन होल्डर्स अगर बनाकर लगाएंगे अपने कर्टन्स में। तो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो। अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें। Thanks for watching.